Hey, hello friends and welcome back to commerce and business studies. So friends, आज हम बात करेंगे MONETARY POLICY और उसके कुछ इंडिकेटर्स या फिर टर्म के बारे में। इसी इंडिकेटर्स को आप आजकल पेपर में देख पा रहे हैं। Okay friends, so let's begin. देखिए, सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि MONETARY POLICY है क्या। हमारे इकोनॉमी में मनी का जो फ्लो है या फिर जो मनी का जो अवेलेबिलिटी है वो ना तो ज़्यादा होना चाहिए ना तो कम होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर हमारे पास ज़्यादा पैसा रहेंगे तो हम ज़्यादा खरीदेंगे, जब हम ज़्यादा खरीदेंगे तो जो प्रोडक्ट का डिमांड है वो बढ़ जाएगा, और जब डिमांड बढ़ता है तो दोस्तों प्राइस भी बढ़ता है, और जब प्राइस बढ़ता है तो इन्फ्लेशन सिचुएशन क्रिएट होता है इकोनॉमी में। ओके, और जब हमारे पास पैसे कम रहते हैं तो हम कम खरीदते हैं, जब हम कम खरीदते हैं तो उसका डिमांड डाउन हो जाता है, जब डिमांड घट जाता है दोस्तों तो उसका प्रोडक्ट का प्राइस भी घट जाता है, और जब प्राइस डिक्रीज हो जाता है तो कंट्री में डिफ्लेशन सिचुएशन क्रिएट होता है, और ये दोनों ही सिचुएशन इकोनॉमी के लिए सही नहीं है। इस सिचुएशन को टैकल करने के लिए, कंट्री में एक इक्विलिब्रियम सिचुएशन क्रिएट करने के लिए गवर्नमेंट क्या करता है, जो मनी का सप्लाई है उसको कंट्रोल करता है। गवर्नमेंट देखता है कि जो इकोनॉमी में मनी का जो फ्लो है उसका जो सप्लाई है वो तो ना ज़्यादा होना चाहिए या ना कम होना चाहिए, सिचुएशन इक्विलिब्रियम होना चाहिए। ओके, इसी को ही बोलते हैं दोस्तों MONETARY POLICY। अब इस MONETARY POLICY को करने के लिए गवर्नमेंट कुछ, अ, इंडिकेटर्स या फिर कुछ फैक्टर्स का यूज़ करते हैं जिनको हम की फैक्टर्स बोलते हैं। तो here are some factors दोस्तों, repo rate, reverse repo rate, CRR, SLR, bank rate, MSFR, inflation and GDP growth rate. लेकिन आज हम यहाँ पर inflation and GDP growth rate के बारे में बात नहीं करेंगे, इसके लिए हमें एक सेपरेट वीडियो की ज़रूरत होगी। ओके, तो देखिए, सबसे पहले कि REPO RATE क्या है। REPO RATE को समझने से पहले दोस्तों हमें ये समझना होगा कि COMMERCIAL BANK और सेंट्रल बैंक होते क्या हैं। ठीक है, COMMERCIAL BANK जो बैंक पब्लिक से डिपॉजिट लेती है और पब्लिक को लोन प्रोवाइड करती है उन्हें हम COMMERCIAL BANK बोलते हैं। जनरली ये पब्लिक के साथ डीलिंग करती है। ठीक है, और जो COMMERCIAL BANK के लिए रूल्स एंड गाइडलाइंस प्रोवाइड करते हैं उन्हें हम सेंट्रल बैंक बोलते हैं। सेंट्रल बैंक COMMERCIAL बैंकों के अपेक्स बॉडी होते हैं। एक कंट्री में बहुत, अ, टाइप्स के या फिर बहुत नंबर ऑफ, अ, COMMERCIAL BANK ज़्यादा हो सकते हैं, बहुत तरह से हो सकते हैं, लेकिन एक कंट्री में सेंट्रल बैंक एक ही तरह से होते हैं। और हमारे इंडिया में जो सेंट्रल बैंक है उसका नाम है RBI, that is reserve bank of India. अब देखते हैं REPO RATE का मतलब क्या है दोस्तों। जब COMMERCIAL BANK को शॉर्ट टर्म ड्यूरेशन के लिए यानी मैक्सिमम वन ईयर के लिए पैसों की ज़रूरत होगी तो वो चाहे तो सेंट्रल बैंक से लोन के तौर पे ले सकता है। ठीक है, लेकिन उसके लिए सबसे पहले उसको कुछ कोलेटरल डिपॉजिट रखना होगा। कहाँ पर? सेंट्रल बैंक पर। ठीक है, कोलेटरल का मतलब कि कुछ भी एसेट या फिर कोई भी ऐसे जो कि सिक्योरिटी तौर पर रखते हैं। आप अगर किसी से हाउस रेंट पे लेते हैं तो आप कुछ पैसे सिक्योरिटी के तौर पर देते हैं। इसी तरह यहाँ पर कुछ कोलेटरल डिपॉजिट पहले रखना होगा सेंट्रल बैंक के पास। ओके, और क्या ये पैसा फ्री में ले जाएगा? नहीं, इसके लिए सेंट्रल बैंक कुछ इंटरेस्ट चार्ज करता है COMMERCIAL BANK को, और जो इंटरेस्ट का रेट रहता है उसी रेट को हम बोलते हैं REPO RATE. चार परसेंट, पाँच परसेंट, छः परसेंट जो इंटरेस्ट चार्ज करेगा सेंट्रल बैंक। ओके, और जब COMMERCIAL BANK अपना पूरा पैसा पेमेंट कर देता है विथ रिटर्न सेंट्रल बैंक को, तो जो कोलेटरल उसके पास सेंट्रल बैंक के पास था उसको वो अपने पास रीपर्चेज कर लेता है। इसीलिए REPO RATE को REPURCHASE RATE भी बोला जाता है फ्रेंड्स। ओके, अब देखते हैं REVERSE REPO RATE का मतलब। REVERSE REPO RATE बिल्कुल ही उल्टा है REPO RATE का। जब सेंट्रल बैंक को पैसे की ज़रूरत होगी तो वो COMMERCIAL BANK से पैसा ले सकता है, उसको भी कुछ कोलेटरल डिपॉजिट रखना होता है COMMERCIAL BANK के पास, और COMMERCIAL BANK जो इंटरेस्ट चार्ज करता है सेंट्रल बैंक को, उसी इंटरेस्ट के रेट को हम लोग बोलते हैं reverse repo rate friends. Okay, अब देखते हैं दोस्तों CRR का मतलब क्या है। देखिए CASH RESERVE RATIO का मतलब क्या है। पर डे एक COMMERCIAL BANK जितना भी डिपॉजिट लेती है पब्लिक को, वो सारा पैसा अपने इन्वेस्टमेंट या फिर पब्लिक लोन में नहीं लगा सकता, ठीक है। हालांकि उससे ज़्यादा इन, इन, इनकम या फिर प्रॉफिट मिल सकता है, लेकिन अगर फ्यूचर में कोई फाइनेंशियल क्राइसिस आता है, बैंक फेलियर आता है, तो उसको टैकल करने के लिए COMMERCIAL BANK के पास पैसा नहीं रहता है। तो इसीलिए RBI ने एक गाइडलाइंस बनाया। RBI ने COMMERCIAL BANK को बोला कि आपको पर डे जितना भी डिपॉजिट मिलता है, जनरली डिपॉजिट की बात नहीं करेंगे, एक अमाउंट हमको निकालना होता है एनडीटीएल करके, जिसका मीनिंग है net demand and time liability. इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। सिर्फ आप ये जानिए कि पर डे आपका जितना एनडीटीएल होगा उसका कुछ पोर्शंस RBI के पास रिजर्व रखना होगा COMMERCIAL BANK को, ठीक है। इसके लिए RBI कोई भी इंटरेस्ट पे नहीं करेगा, लेकिन जब बैंक फेलियर या फिर COMMERCIAL BANK को पैसे की ज़रूरत होगी तो उन्हीं पैसों को वो COMMERCIAL BANK को देके सिचुएशन को टैकल करेंगे, ठीक है। तो जो पोर्शंस वो रखेंगे RBI के पास, जो पोर्शंस वो RBI के पास रखेंगे उसी को हम बोलते हैं CASH RESERVE RATIO. ओके, अगर फोर परसेंट डिसाइड किया गया रखने के लिए तो यही four percent CASH RESERVE RATIO हो जाते हैं। ओके, तो देखेंगे आके एक एग्जांपल के साथ। तो नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों SLR, statutory liquidity ratio का मतलब क्या है। अभी हमने जाना पर डे जितना भी एनडीटीएल होता है उसका कुछ पोर्शन RBI के पास रिजर्व रखना होता है CRR के तौर पर। अभी RBI बोलता है उसके बाद हमारे पास CRR रखने के बाद आप कुछ पोर्शंस अपने पास रखिए लिक्विडिटी के फॉर्म में, ठीक है। लिक्विडिटी के फॉर्म में मतलब कुछ ऐसे फॉर्म में रखिए जिसको कि आप चाहे तो इमीडिएट कैश पे कन्वर्ट करवा सके जब आपको ज़रूरत होगी, ठीक है। तो COMMERCIAL BANK चाहे उसको गोल्ड के तौर पर रख सकते हैं। एक अमाउंट डिसाइड होता है, एक परसेंटेज डिसाइड होता है, तो पर डे जितना भी एनडीटीएल होता है उसका कुछ परसेंटेज लिक्विडिटी के फॉर्म में रखना होता है। लिक्विडिटी के फॉर्म में मतलब गोल्ड में रख सकते हैं, कैश में रख सकते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटी या फिर बॉन्ड में रख सकते हैं और अन्य आइटम के तौर पर रख सकते हैं, लेकिन उनको वो इमीडिएट कैश पे कन्वर्ट करवा सके। ओके, और उसके बाद जो पैसा बच जाता है उनको वो पब्लिक लोन या फिर पब्लिक लोन या फिर इन्वेस्टमेंट पे लगा सकता है COMMERCIAL BANK. ठीक है, एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। मान के चलिए पर डे डिपॉजिट 100 करोड़ है या फिर एनडीटीएल 100 करोड़ है, उसका 4% यानी कि 4 करोड़, SLR 18% यानी कि 18 करोड़, तो 18 4 22 तो रिजर्व पे चला गया CRR and SLR पे, बाकी बच गया कितना 78 करोड़। तो इन 78 करोड़ को COMMERCIAL BANK चाहे तो लोन पे दे सकता है या फिर अपना फर्दर इन्वेस्टमेंट कर सकता है। BANK RATE का मतलब क्या है? देखिए REPO RATE जो है BANK RATE वही है, लेकिन जब COMMERCIAL BANK short term period के लिए सेंट्रल बैंक से पैसा लेता था, जो इंटरेस्ट चार्ज होता था हम उसको REPO RATE बोलते थे। लेकिन जब COMMERCIAL BANK long term purpose के लिए लोन लेता है सेंट्रल बैंक से, तो जो रेट चार्ज होता है, इंटरेस्ट चार्ज होता है, उसी इंटरेस्ट को हम बोलते हैं BANK RATE. ओके, और जाहिर सी बात है ज़्यादा टाइम के लिए अगर चाहिए तो इंटरेस्ट रेट भी ज़्यादा होगा, इसीलिए bank rate is higher than the repo rate. अब देखते हैं मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट का मतलब। देखिए जब COMMERCIAL BANK के पास पैसे लेने के लिए कोई भी कोलेटरल डिपॉजिट करने के लिए एसेट नहीं है, तो उस टाइम COMMERCIAL BANK क्या कर सकता है, उसको RBI बोलता है कि आप जो लिक्विडिटी फॉर्म में जो भी रिजर्व रखे हैं उनमें से कोई आइटम को हमारे पास कोलेटरल पे रख के पैसे ले सकते हैं। इसी को हम लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी भी बोलते हैं, क्योंकि लिक्विडिटी के तौर पे जो आइटम्स रखे हैं उनसे एडजस्टमेंट होकर कोलेटरल के तौर पे डिपॉजिट किया जाता है। ओके, और उसके लिए जो इंटरेस्ट चार्ज किया जाता है सेंट्रल बैंक के द्वारा, वही इंटरेस्ट को हम बोलते हैं marginal standing facility rate. Okay, so here are some current rates friend, जो कि 27/3/2020 को रिवाइज किए गए हैं, तो आप इनका थोड़ा स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और फ्रेंड्स वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you friends. तो इसी तरह हम आपको यूनिक वीडियो प्रोवाइड करते हैं। Okay, so stay connect with our channel. Okay, so मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में एक और नए यूनिक टॉपिक के साथ। तब तक के लिए have a nice time friends, stay at homes and thank you friends.